नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो एक बार फिर से postal life, rural postal life insurance के बारे में होने वाली है। तो PLI, RPLI के जितने भी एजेंट्स हैं वो अपना कमीशन या फिर अपना जो भी इंसेंटिव होता है उसको कैसे जनरेट कर सकते हैं वो आज हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो इससे पहले वीडियो में दोस्तों मैंने इसका जो है PLI और RPLI का इंसेंटिव स्ट्रक्चर डिस्कस किया था। आप अगर किसी भी एम्प्लॉय की अगर या फिर किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उसकी अगर आप जो है PLI करते हैं या फिर रूरल पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस किसी की करते हैं तो आपको कितना कमीशन मिलेगा या इंसेंटिव कितना पेड होगा वो हमने डिटेल में देखा था। अगर आपने वो वीडियो देखनी है तो वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मैं कृष्ण सहरावत एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel post info and fun पे। तो दोस्तों सबसे पहले आपने अगर डेस्कटॉप यूज़ कर रहे हैं या फिर मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, आपको गूगल ओपन कर लेना है और वहाँ पे आपको PLI agent login करके टाइप कर देना है। तो आपके सामने देखिए ये फर्स्ट जो है ऐसा आपको स्क्रीन वेबसाइट आपको दिखेगी, PLI agent login, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको देखिए यूज़र आईडी और पासवर्ड चाहिएंगे। उससे पहले आपको जो है डिवीज़न ऑफिस में बोल के अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड जो है, पासवर्ड की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ यूज़र आईडी आपको जनरेट करा लेना है और उसके बाद में आपको रजिस्टर के बटन पे क्लिक कर देना है। तो रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड जो है वो जनरेट करना पड़ेगा। आपको यहाँ के आपकी यूज़र आईडी यानी कि आपकी जो एजेंट आईडी है वो टाइप कर लेना है, आपकी डेट ऑफ बर्थ और जो कैप्चा यहाँ पे दिया गया है वो कैप्चा आपको यहाँ पे एज it is type कर देना है और उसके बाद जनरेट जो पासवर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना पासवर्ड जो है वो जनरेट करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे जो लॉगिन की स्क्रीन थी उसमें आपको अपना एजेंट का जो एजेंट आईडी थी वो आपको फर्स्ट में टाइप कर लेनी है और सेकंड में आपका पासवर्ड और थर्ड में आपको कैप्चा टाइप करके साइन इन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे साइन इन करेंगे तो अगर आपने कोई पॉलिसी कर रखी होंगी तो वो यहाँ पे नीचे आपकी डिटेल आपको दिखाई देंगी। इंसेंटिव जनरेट करने के लिए माई बिजनेस में आपको कमीशन में जाना है। तो यहाँ पे देखिए ट्रांजैक्शन में कमीशन और इंसेंटिव दोनों आप यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कमीशन जनरेट करना है तो कमीशन के रेडियो बटन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे डेट रेंज आपको दिखेगा, तो आपको किस डेट से किस डेट के बीच में चाहिए कमीशन आपको वो सेलेक्ट कर लेना है। डेट डालने के बाद में आपको जहाँ पे सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है, रेड कलर में आपको दिख रहा होगा डेट रेंज से आगे, तो आपको सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च के बटन पे क्लिक करेंगे तो जो डेट आपने सेलेक्ट करी है उस डेट के बीच में आपने जितने भी कस्टमर ने पेमेंट करी होंगी या आपने जो भी PLI RPLI करी होगी तो उसका जो है डिटेल आपके सामने आ जाएंगे, कौन सी पॉलिसी थी और ट्रांजैक्शन उनकी कब हुई है, कब पेमेंट हुई है और किस रेट से आपका कमीशन आएगा, कितना कमीशन हुआ है, कितनी प्रीमियम थी, वो सारा दोस्तों डिटेल में आपको यहाँ पे दिख जाएगा।
तो देखिए जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रांजैक्शन इफेक्टिव डेट में सभी डेट दिखाई दे रखी हैं और यहाँ पे कमीशन ड्यू है जितना भी वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए फर्स्ट में आप देख सकते हैं 8.75 आप देख सकते हैं, तो ये आठ रुपये पचहत्तर पैसे जो है कमीशन है। और कमीशन का रेट क्या है वो वन परसेंट आप देख सकते हैं। और कितनी प्रीमियम थी 875, यानी कि 875 पे वन परसेंट कमीशन आपको मिल रहा है, वो आपका 8.75 परसेंट आपको मिल जाएगा। वो ड्यू है, आप इसको जो है क्लेम कर सकते हैं। ये जो वन परसेंट है ये आप इससे पता लगा सकते हैं क्योंकि आपका जो PLI का रिन्यूअल प्रीमियम होता है उस पर आपका वन परसेंट ही कमीशन मिलता है। नीचे आप देख सकते हैं टू पॉइंट फाइव परसेंट आपको मिल रहा है टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड फोर्टी का टू सिक्सटी वन रुपीज़। तो ये टू पॉइंट फाइव रुपीज़ जो है ये रूरल पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का है, रूरल पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का रिन्यूअल प्रीमियम, उसका आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट जो है इंसेंटिव मिलता है। तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। नीचे आप देख रहे हैं टू थाउजेंड टू फोर यहाँ पे अमाउंट है प्रीमियम कलेक्टेड, उस पर आपको यहाँ पे टेन परसेंट दिख रहा होगा, यानी कि दो सौ दो पॉइंट चालीस रुपये। ये दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टेन परसेंट है रूरल पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस का कमीशन, यानी कि जो फर्स्ट ईयर की प्रीमियम होती है उस पर आपको टेन परसेंट इंसेंटिव मिलता है रूरल पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस पे। ये पूरे वन ईयर के प्रीमियम, ये पूरे वन ईयर की प्रीमियम पे आपको मिलता है, यानी कि एक साल की जितनी भी पेमेंट होंगी उस पर आपको टेन परसेंट जो है इंसेंटिव मिलेगा। तो आप यहाँ से आपको जितने भी पीरियड का ड्यू है, जितना भी आपको क्लेम करना है, आप इसको यहाँ पे चेक करके आपकी इसको एक बिल बना के, बिल कैसे बनाएंगे वो भी आपको बता सकते हैं, हम लोग किसी और अन्य वीडियो में बता देंगे। तो आपको यहाँ से वो डिटेल आपको मिल जाएंगी और ये डिटेल आपको यहाँ पे एंटर कर लेनी है पॉलिसी नंबर के साथ में, और कितनी अमाउंट आपकी बनी है किस पीरियड से किस पीरियड के बीच में, और क्लेम करने के लिए आपको जो है अपने डिवीज़न ऑफिस में भेज देना है। इसके बाद में दोस्तों आप चाहें तो इसकी एक्सेल फाइल को भी जनरेट कर सकते हैं, आपको कमीशन या फिर इंसेंटिव की एक्सेल फाइल भी आपको मिल जाएगी। अन्य पेज पे जाने के लिए जो है नेक्स्ट पेज का ऑप्शन आपको लास्ट में मिल जाएगा, उससे आप क्लिक करके आप नेक्स्ट पेज पे भी जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट और प्रीवियस और पेज नंबर वन टू आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो जितना भी कमीशन ड्यू होगा जिस भी पीरियड के लिए आपको पर्टिकुलर जो पॉलिसी नंबर होगा उसके सामने से आपको चेक कर लेना है। तो वो पॉलिसी नंबर आपको चेक करना है और उसके सामने जितना भी ड्यू रहेगा सभी को ऐड करके आपको जो है क्लेम के लिए अपने डिवीज़न ऑफिस को इसको फॉरवर्ड कर देना है। तो चलिए दोस्तों अभी आपको बता देते हैं, अगर आपको एक्सेल फाइल जनरेट करनी है इसकी तो एक्सेल फाइल को कैसे जनरेट कर सकते हैं, चलिए वो बता देते हैं। तो जहाँ पे देखिए दोस्तों आपने जैसे ही बिज़नेस में आपने इसको सिलेक्ट किया था वहाँ पे आपको लास्ट में आपको रिपोर्ट का ऑप्शन दिखेगा। तो चलिए देखिए आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे लास्ट में आपको रिपोर्ट का ऑप्शन है, जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे commission report, agent statement report, incentive report, business report, आप कोई भी रिपोर्ट यहाँ पे आप जनरेट कर सकते हैं, पॉलिसी की रिपोर्ट भी जनरेट कर सकते हैं। तो अगर आपको कमीशन की रिपोर्ट चाहिए तो आपको कमीशन की रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है, अगर इंसेंटिव रिपोर्ट चाहिए तो आपको इंसेंटिव रिपोर्ट पे क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे ही कमीशन रिपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो वैसे ही आपको फ्रॉम डेट और टू डेट दिखेगी। तो आपको जो है फ्रॉम डेट में मंथ और ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी मंथ से आपको जो है अगर पॉलिसी की डिटेल आपको चाहिए, कमीशन कितना है, तो अगर जनवरी से चाहिए या फिर जिस भी मंथ से चाहिए, उसके बाद आपको ईयर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। और उसके बाद ऐसा ही आपको टू में ऐसे ही सिलेक्ट कर लेना है मंथ और ईयर। और ये सब सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इसके सामने जो है आपको सर्च का ऑप्शन दिखेगा, आपको सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो एक्सेल फाइल है वो डाउनलोड हो जाएगी और उसके बाद डाउनलोड होने के बाद आप उसको व्यू कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों अपना बिल बना के उसमें से देख के अपना बिल बना के डिवीज़न ऑफिस को भेज सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं अपना इंसेंटिव। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। चलिए मिलते हैं अपनी किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।